हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। तो दोस्तों आज का टास्क है अपना LCR परिपथ के लिए अनुनादी आवृत्ति। दोस्तों अनुनादी आवृत्ति समझेंगे तो आप वीडियो को अंत तक देखिए। दोस्तों class-12 chemistry है, सॉरी physics में चैप्टर सेवन जो चल रहा है दोस्तों प्रत्यावर्ती धारा, उसमें दोस्तों हमने एलसी, LCR परिपथ, सीआर परिपथ है ना, एल आर सब कुछ हमने देख चुका है दोस्तों। ये सारी वीडियो आपको कहाँ मिलेंगे तो प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। कई लोगों को कहना रहता है सर चैप्टर वाइज हम बनाए, तो दोस्तों यदि चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट बना देना तो हर चैप्टर का अलग अलग प्लेलिस्ट बनाने के बाद ढेर सारे प्लेलिस्ट बन जाएंगे। और इस तरह में जब आपके पास सौ प्लेलिस्ट हो जाएंगे फिर आप केमिस्ट्री और physics में कैसे आप कंप्रोमाइज कर पाओगे। इसलिए दोस्तों मैं एक ही प्लेलिस्ट में चैप्टर वाइज क्रम से वीडियो अपलोड कर दिया है, आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर क्रम से पढ़ाई कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखेंगे अनुनादी आवृत्ति की परिभाषा। तो श्रेणी LCR परिपथ में प्रत्यावर्ती स्रोत की विशिष्ट आवृत्ति के लिए परिपथ में बहने वाली धारा का मान अधिकतम होता है। इस स्थिति को अनुनाद की स्थिति कहते हैं तथा इस विशिष्ट आवृत्ति को अनुनादी आवृत्ति कहते हैं। तो परिभाषा क्या कहता है दोस्तों, मान लीजिए कोई LCR परिपथ है और उसमें प्रत्यावर्ती स्रोत है, है ना, और उसकी विशिष्ट आवृत्ति के लिए परिपथ में जब बहने वाली धारा का मान अधिकतम हो, कंडीशन क्या कहता है कि जब धारा का मान अधिकतम हो, अधिकतम की बात कर रहा है, धारा का मान क्या हो दोस्तों, अधिकतम हो, तब इस स्थिति में अनुनाद की स्थिति कहते हैं, यानी इस स्थिति को अनुनाद की स्थिति कहते हैं और तथा इस विशिष्ट आवृत्ति को दोस्तों अनुनादी आवृत्ति कहते हैं। क्लियर है? कहने का मतलब जब धारा अधिकतम हो तो उस, उस स्थिति को अनुनाद की स्थिति और उसके विशिष्ट आवृत्ति को अनुनादी आवृत्ति कहते हैं। क्लियर? तो अनुनादी आवृत्ति की परिभाषा समझ गए। अब दोस्तों हमको पहले इसकी धारा देखनी है, प्रतिबाधा देखनी है, इसके बाद इसकी आवृत्ति देखनी है। Condition clear? तो धारा जब अधिकतम हो, कंडीशन क्या कह रहा है, धारा अधिकतम हो, तो समझिएगा मैं यहां पर लिख सकता हूं आपके पास श्रेणी, आपके पास श्रेणी दोस्तों, श्रेणी क्या है, LCR, मतलब इसमें एल जुड़ा हुआ है, सी जुड़ा हुआ है और आर जुड़ा हुआ है। श्रेणी LCR परिपथ में, परिपथ में बहने वाली धारा का आयाम। दोस्तों अब ये चीज कहां से मैं ले रहा हूं, तो जब LCR परिपथ यदि आप पढ़े होंगे तो कंफर्म वहां से आपको पता होगा। निम्न समीकरण द्वारा व्यक्त किया जाता है, व्यक्त किया जाता है। कैसे समीकरण दोस्तों, आई जीरो बराबर होता है वी जीरो बटे जेड। जहां जेड क्या है दोस्तों, जहां जेड क्या है आप ही बताएंगे जेड क्या है। तो जेड आपका क्या है, आपका है प्रतिबाधा, ठीक है। तो जेड बराबर कितना होता है दोस्तों, ये आप लोग पढ़े होंगे शायद, प्रतिबाधा बराबर कितना होता है, जेड बराबर, तो दोस्तों ये होता है अंडर रूट आर स्क्वायर होता है दोस्तों, प्लस यदि मैं कह दूं तो ये एक्सएल होता है और माइनस एक्ससी होता है और होल स्क्वायर होता है। क्लियर है? यदि इसकी मैंने वैल्यू रख दूं दोस्तों, तो आर स्क्वायर प्लस ये होता है ओमेगा एल और इसका मान होता है वन अपान ओमेगा सी का स्क्वायर। ये दोस्तों आपका क्या है? आपका है प्रतिबाधा। तो यहाँ से दोस्तों आई ज़ीरो का मान कितना हो जाएगा? आई ज़ीरो का मान यदि मैं यहाँ पर रख दूँ तो V zero upon under root R square plus omega L minus one upon omega C का स्क्वायर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अब दोस्तों धारा का मान अधिकतम कब होगा? धारा का मान अधिकतम कब होगा दोस्तों? जब नीचे की वैल्यू न्यूनतम होगी, अर्थात जो omega L minus one upon omega C का मतलब मान लगभग क्या होगा? ज़ीरो होगा, तभी दोस्तों धारा अधिकतम होगी। तो आपको यदि मैं कह दूँ, यदि omega L one upon omega C बराबर कितना होगा दोस्तों? ज़ीरो, तब आप कह सकते हैं यहाँ पर कि ओमेगा एल बराबर वन अपान ओमेगा सी। हुआ कि नहीं होगा पक्षांतर करने पर? हुआ कि नहीं होगा? तब दोस्तों, तब मैं कह दूँ आई ज़ीरो बराबर तो V zero upon under root R square, इसका मान कितना? ज़ीरो, तो ये हो जाएगा ज़ीरो। कुल मिलाकर दोस्तों we zero, और यहाँ से बाहर ये भी ज़ीरो है दोस्तों, तो यहाँ से बाहर आएगा तो ये कितना हो जाएगा? आर हो जाएगा। ये दोस्तों धारा है, ये धारा है, ये धारा है। और यदि मैं कह दूँ यदि जेड बराबर तो जेड बराबर तो आर आएगा, क्लियर है, प्रतिरोध के बराबर होगा। तो इससे मैं कह सकता हूँ कि आई मैक्सिमम जो आपके पास आ गया दोस्तों भी ज़ीरो अपॉन आर के बराबर हो गए। ये दोस्तों अधिकतम धारा है, ये अधिकतम धारा है किसके लिए? ये अधिकतम धारा है आपके लिए अनुनादी परिपथ के लिए। LCR परिपथ है तब उसमें अधिकतम कितना धारा है दोस्तों? तो आई ज़ीरो मैक्सिमम हो जाए भी ज़ीरो बटे आर. क्लियर है इतना? अब दोस्तों हमको अनुनादी आवृत्ति निकालनी है तो पहले थोड़ा सा आपको निकालना पड़ेगा। जैसे अनुनादी आवृत्ति में मान के चलता हूं दोस्तों, अनुनादी आवृत्ति कितना है? अनुनादी आवृत्ति मान के चलता हूं ओमेगा ज़ीरो है, मान के चलता हूं दोस्तों ओमेगा ज़ीरो। मैंने अभी जैसे ओमेगा एल लिया था तो मान के चलता हूं ओमेगा ज़ीरो। तो इस पर दोस्तों क्या हुआ, जो प्रेरकीय प्रतिघात है, क्या प्रतिघात, प्रेरकीय प्रतिघात दोस्तों वह संधारित्रीय प्रतिघात बराबर होगा। क्या होगा दोस्तों? बराबर होगा। क्लियर है दोस्तों? प्रेरकीय प्रतिघात और संधारित्रीय प्रतिघात क्या होगा? बराबर होगा। कहने का मतलब दोस्तों एक्सएल जो होगा एक्ससी के बराबर होगा। क्लियर है? एक्सएल जो होगा एक्ससी के बराबर होगा। एक्सएल का मान कितना हो दोस्तों? ओमेगा ज़ीरो एल होता है और एक्ससी का मान होता है one upon omega zero C. अब ओमेगा सी होता है, लेकिन मैंने यहाँ से ज़ीरो क्यों? क्योंकि माना है दोस्तों नादी आवृत्ति ओमेगा ज़ीरो, इसलिए, ठीक है। अब यदि मैं पक्षांतर कर दूँ ओमेगा को तो ओमेगा ज़ीरो स्क्वायर हो जाएगा। एल यहाँ पर दोस्तों मल्टीप्लाई में इधर जाएगा तो डिवाइड हो जाए, वन अपान एल सी हो जाएगा।
क्लियर? यदि मैं ओमेगा ज़ीरो निकालना चाहूँ तो अंडर रूट जाकर वन अपान एल सी हो जाएगा। कुल मिलाकर दोस्तों इसको अरेंज कर दूँ तो one upon under root L C हो गया। ये क्या है दोस्तों? अनुनादी आवृत्ति है। ओमेगा ज़ीरो अनुनादी आवृत्ति है, ठीक है। और यही दोस्तों अनुनादी आपके पास कोणीय आवृत्ति का क्या है? अनुनादी कोणीय आवृत्ति ओमेगा ज़ीरो दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों यदि मैं कह दूँ कि ओमेगा ज़ीरो एक प्रकार से कोणीय आवृत्ति तो गलत नहीं कहलाएगा। तो यहाँ पर लिख सकता हूँ यही कोणीय अनुनादी आवृत्ति का क्या है दोस्तों? व्यंजक है। क्लियर है? यही कोणीय अनुनादी आवृत्ति का क्या है? व्यंजक है। अब दोस्तों ये कोणीय के लिए है, लेकिन यदि मैं कह देता कि यदि यदि अनुनादी आवृत्ति, यदि अनुनादी आवृत्ति कितना हो दोस्तों? न्यू ज़ीरो हो, कितना हो? न्यू ज़ीरो हो, तो आपको पता होगा दोस्तों ओमेगा बराबर क्या होता है? टू पाई न्यू। यदि ज़ीरो है तो ज़ीरो लगा दिया मैंने। अब दोस्तों इसको मान यहाँ रख दूँ तो कितना आएगा आप ही बताइए, टू पाई न्यू आ जाएगा, one upon under root L C. Mu zero हमको निकालना है तो न्यू ज़ीरो बचा ली, तो टू पाई इधर मल्टीप्लाई इधर आ गया दोस्तों डिवाइड हो जाएगा two pi under root L C. और यही दोस्तों क्या आ गया आपके पास LCR परिपथ के लिए, ठीक है, LCR परिपथ के लिए, परिपथ के लिए क्या है दोस्तों? अनुनादी आवृत्ति का व्यंजक है दोस्तों, व्यंजक, ठीक है, क्लियर है, अनुनादी आवृत्ति का व्यंजक है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप कोणीय अनुनादी आवृत्ति भी निकाल सकते हैं और अनुनादी आवृत्ति भी निकाल सकते हैं, बहुत इजी है। बस आपको दोस्तों क्या बनना चाहिए, तो आपसे बनना चाहिए ये जो मैंने मेन चीजें बताया कि ये प्रतिबाधा कहाँ से आता है, और ये भी पता होना चाहिए दोस्तों मैंने यहाँ पर ओमेगा एल बराबर वन अपान ओमेगा सी क्यों किया दोस्तों, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आई ज़ीरो का मान अधिकतम कब होगा दोस्तों, जब नीचे का मान यानी प्रतिबाधा का मान न्यूनतम होगा, और प्रतिबाधा का न्यूनतम मान कब होगा दोस्तों, जब इसके बराबर लगभग ज़ीरो होगा। मतलब दोस्तों प्रेरकीय गति प्रति, प्रतिघात और आपके पास संधारित्रीय प्रतिघात का मान यदि बराबर है दोस्तों तब वहाँ पर क्या होगा, तो प्रतिघा जेड का मान क्या होगा, कम होगा, और जब जेड का मान कम होगा दोस्तों तो आई ज़ीरो का मान अधिक होगा। क्लियर है। अब इसकी परिभाषा एक बार पुनः देख लेते हैं दोस्तों कि अनुनादी आवृत्ति क्या है, आपको तो इसे समझ में आ गया होगा LCR परिपथ में। अब एल का मतलब दोस्तों क्या है, तो प्रेरक कुंडली, सी मतलब संधारित्र, और दोस्तों यदि मैं बात करूँ आर का, तो आर है दोस्तों आपके पास क्या, आपके पास प्रतिरोध है। क्लियर है? तो दोस्तों आपके पास LCR परिपथ में है ना, जब प्रत्यावर्ती स्रोत विशिष्ट आवृत्ति के लिए परिपथ में बहने वाली धारा का मान जब अधिकतम होती है, कुल मिलाकर दोस्तों आपके पास LCR परिपथ है और उसमें यदि बहने वाली धारा अधिकतम है, क्या है? अधिकतम है, तो उस स्थिति को क्या कहते हैं? अनुनादिक, अनुनादिक स्थिति कहते हैं। और दोस्तों इस विशिष्ट आवृत्ति को अनुनादी आवृत्ति कहते हैं। क्लियर है? तो इस प्रकार दोस्तों आशा करता हूं कि आपको ये समझ में आ गया होगा। परीक्षा के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। आप सारी वीडियो देखें दोस्तों जो मैं अपलोड करता हूं। समय से अपलोड ना हो पाने के लिए मैं माफी चाहता हूं, लेकिन दोस्तों आप लोगों को मैं वादा कर रहा हूं कि पूरा कोर्स कवर कराऊंगा। चिंता करने की नहीं जरूरत है दोस्तों, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास में physics और केमिस्ट्री मेरा मेन टारगेट है दोस्तों आपको पूरा कंप्लीट कराने का। तो चलिए पर दोस्तों चलते हैं। आशा करता हूं कि आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलता रहे। मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।